तो ट्राइंगल एंड इस प्रॉपर्टी का ये पार्ट सेकिंड है पार्ट वन जिन्हों ने देखा हो गए पार्ट वन जाके देखें उसमें हमने फस्ते लिखे 13 तक कोशन करें है ज्यादा तर वो इजी थे लेकिन कुछ डिफिकल्ट से अगर आपको स्कूल में ये चप्तर ने करवाया गो तो आपको फॉर्मले की जुरुत पड़ेगी जो वहां मैंने समझाए है अब हम अन जा रहे हैं 14 कोशन करने जो कह रहा है वो की 26 मिटर लॉंग लेडर एक लेडर है जो 26 मिटर लॉंग है और विंडो तक रीच कर रही है याँ पे लगालो विंडो वैसे करके एक लेडर है 26 मिटर ठीक है 24 मिटर फ्रॉम अगर ग्राउण ऑन प्लेसिंग अगेंस्ट आ वाल जो 24 मिटर जो विंडो का डिस्तर है वो 24 मिटर है कहता है find the distance of the foot of the ladder from the wall wall से उसका distance कितना है हमें यह distance find जनने को बोल रहा है अब यह और यह एक दूसरे के perpendicular नहीं होंगे यह कौन सी triangle बन रही है right angle triangle अब right angle triangle की कुछ properties होती है जो आपको नहीं बता होगी शायद करवा दियों तो well and good अगर नहीं करवाई है तो मैं आपको इसकी properties बता देता हूँ इसकी property हो दिये एक इसमें formula होता है जिसको बोला जाता है pythagoras sorry एक theorem होती है जो कि यह pythagoras theorem ठीक है यह theorem के कहती है कहती है कहती है कि जो 90 degree के सामने वाली opposite जो side है जिसको बोला जाता है hypotenuse ठीक है इसको बोला जाता है 90 degree के सामने जो side आती है उसको क्या बोला जाता है hypotenuse और जो angle के सामने होती है एक perpendicular होता है मैंने आपको बताया यह perpendicular होता है 90 degree और नीचे वाला क्यों होता है base होता है ठीक है अब pythagoras theorem कहती है कि जो उसके सामने वाली है उसका square दूसरी दो जो sides बचती है उसके sum के square के sum के equal होता है तो means a c square जो कि यह इसको hypotenuse और hypotenuse square perpendicular square को हम लिख सकते हैं a b square और इसको लिख सकते हैं b c square right कहता है कि जो hypotenuse का square होता है वो base plus perpendicular square plus base square के equal होता है यह pythagoras theorem का कहना है ठीक है तो यह आपने याद रखनी है hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square ठीक है यहाँ तक हो गया हमारा अब हम चलते हैं आगे question पे हमें दो values दी हैं हम तीसरी value और आम से निकाल लेंगे ठीक है a c m a दिया हुए a c a 26 तो 26 का square a b a 24 का square plus b c square ठीक है अब आपने एक काम करना है यहाँ तो 1 से लेके 30 तक square याद कर लो नहीं तो अगर नहीं होते याद तो ये वल्ला इसको a plus b का whole square बना लिया करियो उससे थोड़ा सा question easy हो जाता है ठीक है तो जिनको तो ये पता है तो अच्छी बात है जिनको नहीं पता था तो ऐसे कर सकते हो आप ठीक है तो ये बनेगा a square means 400 square इसका square फिर इसका square फिर 2 a b c ठीक है a plus b का whole square का formula होता है a square plus b square plus 2 a b ठीक है ये formula होता है इसका ठीक है a plus b का whole square तो a plus b का whole square का formula यहां पे लगा रहा हूँ है 2 into a b 2 into a 40 40 into 6 240 ठीक है यहां पे भी ऐसे ही formula plus b square ठीक है उसके बाद इन दोनों को plus करते हैं यह बनेगा sorry 640 640 plus 30 बन गया हमारा 676 और यह हमारा बन गया 6, 7, 576 bc square ठीक है अब इदर जाके minus होगा तो क्या बन जाएगा 100 बन जाएगा इदर 676 minus 576 is equal to bc square तो bc is equal to यह square जो है यह वाला square उदर जाके क्या बनेगा उल्टा उल्टा क्या होता है उसका square root तो यह बन गया उदर जाके square root यहां फिर आप दोनों जगा square root ले सकते हो तो square root लोगे इसका square root आ जाएगा यह तो बाहर ही आ जाएगा ठीक है square root में से अगर दो value same आ रही है तो वो बाहर आ जाती है ठीक है 10 का square क्या होता है 100 और 100 का square root क्या होता है 10 ठीक है तो अब चलते हम next question पे 15th question है हमारा अब next question में वो कह रहा है कहता है कि एक tree है जो broken हुआ है tree is broken at a height of 5 meter from the ground ground से 5 meter तक वो टूट गया ठीक है 5 meter के बाद वो टूट गया और नीचे गिरा होगा ठीक है ऐसे करके तो कहता जो उसका top है its top touches the ground at a distance of 12 meter from the its base उसके base से वो 12 meter तक touch कर रहा है ठीक है तो कहता है find original height अब original height क्या होगी यह वाली height plus जो broken part है उसकी height तो हमें basically यह चीज़ fine करनी है तो यह भी same वही formula pythagoras theorem ही ठीक है क्या आएगा a c square b c square plus a b square तो a c square हमने fine करना है इस पर b c हमें दिया है 12 12 का square होता है 144 5 का square होता है 25 तो यह बन जाएगा 169 तो a c square किसके equal आ गया 169 के अब दोनों का square root करेंगे a c का square root आएगा a c ही क्युभी वो square में है इसका square root आएगा 13 करके देख लेंगा 13 13 13 into 13 क्या होता है 169 तो उसका square root 13 ही होगा ठीक है 13 meter अब यह तो हमने find कर रहा है इसको उसने क्या बोला था कि उसकी original height find कर गए दो मेंको तो उसकी original height क्या होगी जहां से वो तूटा था वो वली और जो तूटके यहां पे गिरा होए वो दोनों प्लस कर देंगे तो उसकी original height आजाएगी तो original height is equal to 13 plus 5 is equal to 18 meter ठीक है जो 16th question है अगर आप उस question को देखो और 14th question को देखो तो बिल्कुल similar question है दोनों के दोना ठीक है दोनों के दोनों equal है ठीक है दोनों ही similar है question तो यह वाला question आप खुद करिएगा अब हम चलते है 17th question पर अब अब next question है हमारा के था मिसी मिसी कौशी गिवस अ प्रॉब्लम तो हर स्टूदेंट्स find the parameter of rectangle whose length is 28 cm एक rectangle है कैती ही उसकी मैंने उनको वोला है प्रॉब्लम सॉल करने के लिए कि एक rectangle है जिसकी length है 28 m sorry cm और जो उसका diagonal है diagonal क्या होता है दो vertex के बीच का distance 35 cm जो opposite होते हैं ठीक है तो diagonal कहें था what will be the correct answer अब इसका perimeter कैसे find करेंगे है हमें breadth चाहिए इसके लिए तो हमारे पस breadth नहीं है हमें पता है जो rectangle का जो angle होता है वो कितने होते है 90 degree 90 degree होते है ना तो हम triangle बना लेते हैं यह क्या बन रही है triangle with 90 degree तो पाइथा गोर्स स्यूर्म लागाएंगे यह value हमारी आ जाएगे उससे हम parameter find कर लेंगे ठीक है तो simple सा question है bd square hypotenuse square is equal to base into base square plus perpendicular square तो base है हमारा 28 square plus यहां पर भी value डाल लेते हैं हम सीली 35 square और 28 plus bc square ठीक है अब हम इसको formula फिर से भी spaces all करते हैं जैसे हमने पहले कर रहा थे a plus b all square से 900 b ka square 25 2 a b आएगा 30 into 2 60 60 into 5 300 इदर आएगा 20 ka square 400 8 ka square आएगा 64 plus 40 into 8 320 plus bc square 900 plus 25 925 925 plus 300 12 25 यह बन जाएगा हमारा 720 and 784 यह minus करके आएगा हमारा कुछ तो आएगा 1 and 4 and 4 तो bc किसके equal आजाएगा दोनों का square root लेंगे तो bc किसके equal आएगा 21 के तो यह करके हमारा के देख लेना आपको याद होना ही चाहिए थोड़े बहुत मेंको भी तनी याद है 21 तक 21 का उता है 441 ठीक है तो 21 cm हमारा क्या आगया ब्रेट था गी ठीक है अब हमारे पास ब्रेट भी आगी है अब रेट था गी है अब हम पेरिमेटर का formula लगाएगे पेरिमेटर के आएगा of rectangle पेरिमेटर of rectangle के आएगा 2 into length plus breadth तो length कितनी है 28 breadth कितनी है 21 तो 2 into 49 49 तो 98 cm तो जो कि हमारा option B ठीक है तो यह भी इसी प्रेट प्रेट वही सब में पाइखावरस भी यूज़ हो रही है और rectangle का तो सबको पते ही होगा कि पेरिमेटर का formula के अता है और area का formula के अता है ठीक है तो चलते हम next question पे next question है हमारा 18th question अब next question हमारा देखिए वो क्या कह रहा है 18th में state t for true and f for false तो first question हमें दे रहा है कहता in the given right angle triangle ABC एक ABC right angle triangle दी हुई है A B C B पे कहता है 65 degree है और C पे कह रहा है कहता है 25 degree है और उसके बाद कहता है जो A B square है वो किसके equal है BC square plus AC square के या CA square जो भी ठीक है अब ये दोनों मिलाके अब right angle triangle है तो 90 degree यहाँ पे होगा मैंने कह बोला था hypotenuse square perpendicular square plus base square होता है तो hypotenuse तो यहाँ पे BC है तो BC तो उसने इधर लिख दिया हुआ है 90 degree ही सामने है तो BC square है यहाँ पे AB square कैसे आ सकता है तो यह क्या है false है अब चलते हम second question पे इसके तो first हमारा option आ गया false तो यह सब में ही है तो ABCD सारे के सारे option ही आ रहे है इसमें तो ठीक है तो अब next पे चलते है हमारा next question यहाँ पे उसने दिया है second part उसका the length of the third side of a triangle cannot be smaller than the difference of the lengths of other two sides third side की जो length है कहता है smaller नहीं हो सकती, छोटी नहीं हो सकती means हमेशा greater ही होगी किस से difference of other two sides के मतलब first side minus second side का दे हम अगर first third side है वो मेशा greater होगी first minus second के तो यह तो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि अगर हम two sides का अगर हम sum करें one side plus second side वो greater होगी third से लेकिन अगर third में से हम उसको minus कर देंगे तो वो मेशा greater ही होगी minus कर रहे है तो greater होगी plus कर रहे है तो जो दो sides है वो greater होगी अगर minus कर रहे है तो जो third side बचती है वो मेशा greater होगी यह rule है तो यह वाली हमारी statement के होगी true तो इस हिसाब से हमारे option बन रहे है एक B बन रहा है और एक C बन रहा है तो अब हमारा 90th question है कहता है true और false ही फिर से कौन सी statement कहता है true है statement 1 दी है कहता sum of the lengths of the sum of the lengths of any two sides of a triangle is greater than third side 2 का sum कहता third से greater होगा sorry तो यह तो true ही है first statement 1 तो मारी होगी true अब चलते हैं हम statement 2 पे statement 2 में वो कह रहा है कहता है अगर P point O side B C of triangle ABC एक triangle ऐसे करके उसके BC के उपर एक point P दिया होगा है अगर ऐसे हम draw करें एक point P दिया है उसको अगर हम मिला दें तो कहता है जो A B है plus B C है plus C A है वो greater होगा 2 AP के अगर हम AP को double भी कर दें तब भी उससे greater होगा तो ऐसे वाला हम question कैसे solve कर सकते हैं अब उसने कुछ दिया होगा नहीं है यह perpendicular है क्या है कुछ भी नहीं दिया होगा just a point दिया होगा हमें तो अगर हम देखें तो यह दो triangles नहीं बन रही है तो triangle जो ABP है इसमें अगर मैं AB plus BP greater than AP होगा होगा की नहीं होगा होगा ठीक है उसके बाद दूसरी triangle है हमारी APC ठीक है अब दूसरी triangle हमारी यह वाली APC तो इसमें भी सेम ही AC plus AP sorry AC plus PC greater than किससे होगा AP मैंको अब AP इसके इधर चाहिए greater than के इधर इसलिए मैं इसको इधर लिख रहा हूँ ठीक है otherwise मैं कहीं भी लिख सकता हूँ वो हमारी मर्जी है ठीक है दो साइट के सम करके plus a greater ही होगा जो मर्जी हो जाए ठीक है third side से अब दोनों को अगर हम plus करें तो यह आएगा AB plus AC plus BP plus CP यह PC greater than AP plus AP कितना हो गया 2AP अब AB plus AC तो यह दूसरी side आगी अब हम BC कहां से लिके हैं यह देखो ध्यान से BP और PC अगर दोनों को मिला दें तो क्या बनेगा BC बन रहा है न तो AP plus AC plus BC greater than 2AP तो यह भी क्या हो गया हमारा true तो दोनों statement यह true होगी that means हमारा इस question का answer क्या है C ठीक है कुछ नहीं का रहा है जो हमारे पास पिछले में formula दिया था उसने वही हमने इसमें use कर लिया ठीक है तो अब चलते हम last question कुछ next question है जो कुछ इस तरह बनाई हुए उसने figure काफी complicated से आ है तो इसमें हम क्या करेंगे जो जो हमें triangles दिकरी हैं हम उसे सबसे बनाते जाएंगे उसे सबसे angles find करते जाएंगे ठीक है अभी मैंको सबसे पहले यह देखो यहां पे B, Q and E तो in triangle B, Q, E जो triangle दिकरी है उससे दो angle उसमें आने चाहिए find करते रहो बस ठीक है प्लस करके कितना होगा 180 30 plus 31 प्लस जो angle यह बला है ठीक है Q किसके equal होगा 180 degree के angle Q किसके equal आगया 180 degree minus 61 तो angle Q किसके equal आगया 119 के तो यह हमने find कर लिया 119 degree ठीक है उसके बाद हमें पर पर इसको find करने का कुई फैदा तो है नहीं है क्योंकि यह कुंसा triangle बन रही है तो यह तो हमने गलत angle find कर रहा अब में कोई triangle है यहां पे देखो T C N E in triangle T C E यह वाली triangle में हम यह angle मिल जाएगा और उससे x हमें easily मिल जाएगा ठीक है तो 31 plus 35 31 plus 35 कितना हो गया 66 66 minus 180 वह angle आएगा हमारा angle T तो 180 minus 66 तो यह हमारा आगया 114 तो angle T यह हमारा आगया 114 तो यह एक line पर बन रहा है है काट के जा रही है तो दोनों का sum कितना होगा 180 तो यह हमारा x से वह कितना आएगा 180 minus 114 तो यह हमारा आगया 6 6 66 degree x तो हमारा आगया 66 degree तो इसमें options 66 degree अब उसने देखो ये ध्यान से अगर हम ध्यान से question देखे उसने बोला find the values of x and y respectively respectively का मतलब होता है पहले अगर x लिखा है तो पहले x की value लिखना अगर y लिखा है तो y की value अब यहाँ पे 66 तो b option में आ रहा है पहले 66 a में आ रहा है लेकिन वो बाद में आ रहा है हमने तो x find कर रहा है y बाद में आ रहा है तो इससे तो हमें सीधे ही पता चल गया वारा b option ही correct है find कर सकते हम y भी ऐसी कोई बात नहीं है कि हम y find नहीं कर सकते लेकिन हम इस जुरूरत क्या है अगर हम हमारा अंसर ऐसे ही आ रहा है तो हमने क्यों उसको find करने के लिए जाना है ठीक है तो ये तो question था आपका easy सा ठीक है लेकिन अगर फिर भी कोई find करना चाहता है कि मैं को y भी find करना है बस ठीक है तो वो time waste होगा ये जो हमने trick लगाई है वो सही है लेकिन अगर करना हो अगर by chance होना पर 66 एक और option में दिया तो तब हम क्या करते तब हम y भी find करते है और क्या करते b d हमारी triangle बन रही है यहाँ पर b d n s ठीक है अब यहाँ पर देखो in triangle b d s ठीक है b d s अगर हम triangle देखे हैं हम यहाँ पर तो b d s में क्या है 30 36 36 और यह 66 तो same ही आएगा यह भी 114 ठीक है तो यह भी angle हमारा आगया 114 और यह 114 माइनस करके कितना आजाएगा 66 66 प्लस 66 कितना हो गया 132 132 माइनस 180 कितना हो गया वो हमारा y आजाएगा 48 तो 48 भी उस option में है तो b ही option आया तो यह तो एक trick था ना आपने मतलब यह नहीं है कि सब कुछ solve कर नहीं ब्याट जाना है देखना भी है ध्यान से options को भी analyze करना है आपने कि options कैसे हमने देखने है तो यह बहुत easy questions था लेकिन अगर आपने ध्यान से अगर नहीं पढ़ी statement तो आपको time लग सकता है तो next time फिर से कोई triangle वाला या कोई भी मुश्किल सा जो होगा जो लगता है कि शायद आपको school में ना करवाया हो अभी तक chapter तो हम वो वला chapter करेंगे तो फिर से वही subscribe जुरूर जाएगा एक तो करके नहीं जाते हो यार आप लोग like भी ने करते हो and share I don't know share जुरूर कर अगर अपने friends के साथ ताकी वो भी Olympiard में अच्छा कर सकें और आप जितने भी आपके साथ friends है वो सारे के सारे जो national level, international, whatever जो भी इसके levels है वहाँ तक पहुंच सकें ठीक है, school से district level, trade level ऐसे जा सकें ठीक है तो please इसको share करिए का channel को subscribe and वीडियो को like जुरूर करके जाईएगा, तो मिलते हम next video में तब तक good bye